एख पिछा किये स्टार्ट करें होगे कि फिश्ले लेक्चर में हमने कंपाउंि दिसकर्स किया था ठीक है और आज बेंजर कैसे संट करें खिख खबांशन करते हैं मैंजर वा किया होता है इसको और स्टार्य किए nossa asus कि वीजिविगे करने ही आथ सिन, इसका क्या होता है इसका molecular formula आपका क्या होता है structure value ring formula क्या होता है इसके chemical properties क्या होते है ये लेमने कैसे format होता है ठीक है इसको discuss करते हैं तो देखें इसका बेंगरी का में होता है हमारा उसका जो एमेर्ट होता है molecular formula Molecular Formula Molecular Formula हमारा होता है C6H5CWH और कम बेंग जोई कैसे बेंगी रिंग पर CWH गुरुप अटेक्च कर देते हैं ठीक है इसका रिंग Formula हमारा होता है रिंग Formula क्या हुजा है हमारा ये बेंगी रिंग बना देते हैं ठीक है ये क्या होता है हमारा बेंगी रिंग और इसकर CWH एच अटेक्च कर देते हैं Molecular weight अनुभार अनुभार इसका कार्वन के कितने है 7 कार्वन हाइडोजन के कितने है 6 हाइडोजन ऑक्सिजन के कितने है अक्सिजन का 16 टोटल लाग्य बारह साथ 84 प्लस 6 प्लस भड भड़ी 2 दस दो बारह बच्चा हूं 1,4,4,4,4,12 1,2,2 1,2,2 ये इसका Molecular बेंग होता है ठीक है ये होता है हमारा बेंगे कैसे अग इसको बेंगोरेटरी में हम कैसे बनाते हैं उसको डिस्केस करते हैं इसको रिष करते हैं थोड़ा सा इसका Preparation Method लिखते हैं बहुती अच्छा कंपाउंड है Preparation Method Preparation Preparation Method या Lamb Method Lamb Method प्रियोग साला में से कैसे बनाते हैं करते हैं तो हमें बेंगल एसेड का फॉर्मिशन हो जाता है यह प्रोसेस होता है या हम बेंगल यहड का आक्सीकरट छारी तेनलोफोर के द्वारा आक्सीकरट करने पर प्राप्त किया जा सकता है ओके तो देखो सबसे पहले हम क्या करते हैं पहले बेंगल एल्कॉल का फॉर्मिशन करते हैं नियम को यह है बेंगल क्लॉराइड C6, H5, CH2, CM बेंगल क्लॉराइड यह जा होता है बेंगल क्लॉराइड होता है इसको लिख देते हैं बेंगल बेंगल क्लॉराइड प्लो राइब का चल अपड़न किया हाइडामसिस होच के साथ रियर्शन किया तो ये दिखो हC-L हमारा आउट हो जाएगा ओएच से जुड़ जाएगा तो C6, H5, C1, CH2, OH पिनस हC-L बन जाएगा ये बैंजिल एंपोन होता है तुमारा बैंजिल एंपोन एंपोन आउट होता है ठीक है अब बैंजिल एंपोन से बैंजिल एंपोन बैंजिल एंपोन का जब हम उक्सीडेशन करते हैं तो हमें क्या है H2O बाहर हो जाता है ह2 ओ बाहर हो जाता है ये ह2 हमारा बाहर हो जाता है और C6, H5, CHO का फॉर्मेशन हो जाता है ह2 ये बैंजेल लिहाइड हो जाता है बैंजेल लिहाइड का फॉर्मेशन हो जाता है बैंजेल लिहाइड C6, H5, CHO बैंजेल लिहाइड का फॉर्मेशन हो जाता है बैंजेल लिहाइड का फॉर्मेशन हो जाता है हो जाता है इसको क्याते हैं हम बैंजेल लिहाइड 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 का फॉर्मेशन हो जाता है और कभी कभी बैंजेल लिहाइड का उक्सीडेशन करके बैंजेल लिहाइड का फॉर्मेशन करते हैं लेकिल आप तीनों ही रियक्शन इसको प्रिपिरेशन मेथड में लिखना तभी मार्क्स मिलेंगे आपको ठीक है? आप उन्हें अच्छे से लिख लें कर लें इसके होता है, बीकर होता है, फ्लास होता है ठीक है? अब इसके युश्की बाब करते हैं यूश्क, यह है करशली होता है दो ठीक है? नमर श्रस् ेल करलिय होता है ठीक है, नमबर दो, क्वथनान, इसका, जो क्वथनान को होता है, वो 122 डिग्री सेंटीग्रेट होता है, क्वथनान को 122 डिग्री सेंटीग्रेट होता है नम्मा थड़ जल में कम बिले होता है जो थंड़ा जल होता है उसमें क्या होता है थंड़े जल में कम बिले और नम्मर को गर्म जल में अत्यांत बिले होता है नम्मर थर्ण नम्मर फिर्ण यह जल में गर्म जल में और देखो एल्पोल और इथर में भी बिले होता है एल्पोल और इथर इथर में बिले ठीक है यह इसके फिजीकल प्रॉपर्टीस होते हैं ठीक है यह इसके क्या होते हैं फिजीकल प्रॉपर्टीस ओके अच्छा सबसे पहले हमने इसको प्रिपिरेशन मेथड बताया लेवरेटरी मेथड इसका बैंजल एल्पोल का फॉर्मेशन हुआ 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 है तो बैंजल एक्षी का फॉर्मेशन होता है ऑप्सीगण ठारी के इन्यों खुल के द्वार करते हैं तो हमेए होSt ने शूल इसके अध्र इसके और इसके विजिक प्रॉपर्सराइस के अचन्वरेशन ब्रॉथegर्फ कोमेशन फर्मेशन फाकर बहूं आपनी परोपरटीस बतायँ है ठीक है कि रम के रम में इसा होता हैки यह है एल्कॉल और इथर ने भी बिलेव होता है ठीक है यह आपके फिजिकल पॉपर्डिस हो गए अगले लेक्चर में हम इसके केमिकल पॉपर्डिस और इसके यूज को डिस्टस करेंगे तब तक पिलिए इसे अच्छे से बात करें आपको रेजुनर वीडियो मिलती रहें कि आर्गमे उपर आपका दब तक पूरा नहीं होगा तब तक यह वीडियो पंडिरी रहें इसके बाद आर्गमे कराऊंट देंगे ठीक है तक यह वीडियो होगे ठीक है कहीं किसी चैनल को देखने के आपको आधा सकता नहीं करेंगी ओके बाए